नमस्कार दोस्तों, HINDI NEWS AFFAIRS में आपका स्वागत है।
दोस्तों, पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान से एक खबर आ रही है। खबर यह है कि पाकिस्तान मालदीव की वित्तीय सहायता करने जा रहा है, यानी कि Financial Help. ये बिल्कुल वैसा ही है कि घर में नहीं है धाने और अम्मा चली भुनाने। मामला क्या है, आइए विस्तार से समझाता हूँ। दोस्तों, अभी भारत ने अंतरिम बजट पेश किया है। इस अंतरिम बजट में भारत ने मालदीव को दी जाने वाली सहायता राशि में कटौती करी है। कटौती कितनी करी है? कटौती 22% की करी है। मतलब इससे पहले मालदीव को 770 करोड़ रुपए की सहायता भारत करता था, जो अब 600 करोड़ रुपए की सहायता करेगा, यानी कि 22% की कटौती। तो पाकिस्तान ने मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज़्ज़ू को फ़ोन करके बातचीत करी है। दोनों राष्ट्राध्यक्षों के बीच में बातचीत हुई और पाकिस्तान ने मोहम्मद मुइज़्ज़ू को, यानी कि मालदीव के राष्ट्रपति को, यह आश्वासन दिया है कि पाकिस्तान मालदीव के विकास में पूरी तरह से सहयोग देगा तथा आर्थिक सहयोग भी इसमें शामिल है। ये आर्थिक सहयोग देंगे। पाकिस्तान आर्थिक सहयोग लेने के लिए बल्कि आईएमएफ के पास खुद हाथ फैलाता है, आईएमएफ के सामने हाथ फैलाता है, चीन के सामने हाथ फैलाता है, यूएई और सऊदी अरब के साथ हाथ फैलाता है। उन इसको पाकिस्तान अपनी जो उधार पैसे ले चुका है, इसकी किस्तें तक देने के लिए इनके पास पैसे नहीं होते हैं। अभी ये चाइना से इनके जो प्रधानमंत्री हैं, जो कार्यवाहक प्रधानमंत्री हैं अनवरुल हक काकर, ये अभी चाइना के राष्ट्रपति से इन्होंने बातचीत करके अपनी जो किस्त देनी थी लोन वापस करने वाली, इसकी समय सीमा आगे बढ़वा ली है। सोचिए, अब ये भारत के इतने विरोध में है कि इनको ये नहीं समझ में आ रहा है कि ये किस्त देंगे कैसे, और ये मालदीव की मदद करने के लिए हाँ कर रहे हैं। पाकिस्तान की जनता तो यहाँ तक कि भूख की वजह से परेशान है। वहाँ पर इतनी महंगाई है कि ये अपने खर्चों को पूरा नहीं कर पा रहे हैं, और ये मालदीव की कैसे मदद करेंगे। आइए देखते हैं भविष्य में कि पाकिस्तान कैसे मालदीव की मदद करता है और मालदीव को क्या भारत की ज़रूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। ठीक है मित्रों, अभी तो यही न्यूज़ है, आगे इसमें कोई और अपडेट आता है तो मैं आपके लिए एक अपडेटेड वीडियो लेकर आ जाऊंगा। धन्यवाद।
दोस्तों, आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें।